हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बढ़िया होंगे, शानदार जानदार होंगे, पेपर ज़बरदस्त गए हैं और बहुत जल्द आप इंटर में भी आएंगे और सीए भी बनने वाले हैं। सर हमारा जो लॉ का पेपर था आज हम उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। बहुत चंद मिनटों में मैं आपको बताऊंगा कि सर लॉ का पेपर कितना आसान था और आपने कितने शानदार तरीके से एग्जाम में पेपर किया होगा, अगर बहुत थोड़ा सा भी आपने ध्यान रखा होगा। सर सर पहले क्वेश्चन आता है जो कंपलसरी है। कंपलसरी में कह रहा है एक्स ने वाई को पैसे दिए एक लाख रुपए, इफ वाई किल जेड, एक लाख रुपए डब्ल्यू से उसने लोन लिया। क्वेश्चन आपने बहुत ध्यान से पढ़ रखा है, तो आपको बताना है क्या इनके कॉन्ट्रैक्ट एक्स और वाई के कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, क्या बिटवीन एक्स और डब्ल्यू का कॉन्ट्रैक्ट भी वैलिड है। आपको दोस्तों जानकर हैरानी होगी, अपने चैप्टर का पहला जो पड़ाव है उसमें सेम डिट्टो क्वेश्चन मैंने आपको दिया है विद एग्जाम्पल अपने नोट से। ये जो आपके कलरफुल है ना कॉमिक्स हैं, राइट, इनमें अगर आप जाओगे, आपके पास ये पीडीएफ थी और उसमें इस टॉपिक पे जाओगे तो आपको हैरानी होगी, अमाउंट भी चेंज नहीं किया, इसे ना अमाउंट भी चेंज नहीं किया, राइट। तो पहला क्वेश्चन इलीगल एग्रीमेंट से था, पहला क्वेश्चन इलीगल एग्रीमेंट से था, राइट। आपको सिर्फ ये टॉपिक लिखना था, इलीगल एग्रीमेंट से रिलेटेड ये टॉपिक आपको लिखना था। क्या लिखा है सर? ऑब्जेक्ट ऑफ है ना जिसका अनलॉफुल होता है, ऑब्जेक्ट जिसका अनलॉफुल होता है वो एग्रीमेंट क्या होते हैं सर हमारे? वो एग्रीमेंट हमारे वॉइड होते हैं, वो एग्रीमेंट हमारे वॉइड होते हैं। एग्जाम्पल में अगर आप देखोगे तो एक लाख रुपए की फिगर अपने में भी है और क्वेश्चन में भी एक लाख रुपए की फिगर है। बस मैंने थोड़ा सा समझाने के लिए, आपको थोड़े से मसाले लगाने के लिए, आपके दिमाग में इमेज बिठाने के लिए हैप्पी सिंह और सर्किट का नाम लिया। यहां पे लिखा है एक्स है ना, वाई और जेड, और जिससे लोन लिया गया है उसका नाम लिखा है डब्ल्यू, यहां बस डब्ल्यू, ये चेंज है, बाकी डिट्टो सेम है कि इलीगल एग्रीमेंट के लिए जो भी आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है, एग्रीमेंट किया है, वो वॉइड होगा। और ये वाली खतरनाक बात, इसलिए मैंने आपको नोट्स में ही खतरा बना रखा है, तो आप समझ चुके हैं कि सर क्यों नोट्स में मैंने हर जगह खतरा या बहुत सारे कुछ ऐसे सिंबल बना रखे हैं जिसमें एग्जाम में आने की संभावनाएं होती है। और ये पहला ही क्वेश्चन हमें एग्जाम में मिला कि इलीगल एग्रीमेंट के से जुड़े हुए जो कोलेटरल एग्रीमेंट होते हैं वो कोलेटरल एग्रीमेंट भी वॉइड होते हैं। सेम डिट्टो एग्जाम्पल ये रहा सर, है ना, लोन लिया, उसमें भी लोन लिया। उम्मीद है ये पूरा डिट्टो आपने ढंग से अगर पढ़ा होगा, लिखा होगा तो पूरे नंबर आपको मिलेंगे सर। यानी QUESTION PAPER का पहला ही क्वेश्चन हमारे नोट्स के सिंपल डिट्टो एग्जाम्पल से है, ठीक है सर, राइट। तो आप क्या लिखोगे, एग्रीमेंट बिटवीन आपने क्या लिखा होगा, एक्स एंड वाई क्या है सर, Illegal as well as void, और बिटवीन एक्स एंड डब्ल्यू भी क्या है सर? वॉइड है। कोलेटरल एग्रीमेंट भी क्या होते हैं सर? वॉइड होते हैं। समझ गए सर, मजा आ गया सर। अगले पड़ाव की तरफ अगर आप जाएँगे तो सर क्वेश्चन नंबर बी, ठीक है, ये वाला नॉन पेमेंट वाला, नॉन पेमेंट वाला डिट्टो अपने स्कैनर में जो है ना, सेम क्वेश्चन इन स्कैनर जो आपको हमने प्रोवाइड किए हैं स्कैनर, जो स्कैनर प्रोवाइड किया था उसके स्कैनर का पेज नंबर अगर मैं बताऊँ 2.458, अगर आप पेज नंबर 2.458 पे जाएँगे तो सिमिलर स्टोरी सिमिलर क्वेश्चन आपको मिलेगा। किसके ऊपर sir? Doctrine of indoor management के ऊपर, इंडोर मैनेजमेंट के ऊपर, यानी कि नवंबर, सेम क्वेश्चन पूछा गया सर नवंबर 2018 में, नवंबर 2018 का क्वेश्चन था, फिर से रिपीट कर दिया गया इंडोर मैनेजमेंट, राइट। क्वेश्चन क्या था कि भाई R discuss the fact that R towards company current date, क्या आर को पैसे देने की जरूरत है? तो आंसर क्या लिखोगे? No, mister R is free from his liability, mister R free है लाइबिलिटी के। तो मुझे सर बात समझ में आ चुकी होगी, मजा आएगा, सिमिलर क्वेश्चन था, है ना सर। दूसरा, discuss the element regarding the unascertained goods, यानी कि अनअसर्टेन गुड्स के ऊपर क्वेश्चन था, appropriation as per sales of goods act, right. Sale, sale बोले तो transfer of ownership, transfer of ownership का क्वेश्चन बहुत simple direct question sir. Sir direct question मिला हमें एग्जाम में, डायरेक्ट क्वेश्चन मिला। कहां पे था सर? हमारे नोट्स में, हमारे नोट्स में अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये रहा सर, आपके लगाया है, ठीक है। क्या है सर ये लिखी बात, ट्रांसफर ऑफ ओनरशिप, ये हमें करना था sir. Both the condition are satisfy. पहले वाले में देखो, खुद मैंने इसलिए खतरा बना रखा है कि आपको कई बार बताया, मेरे खतरा बनाने का मतलब है एग्जाम में इंपॉर्टेंट है ये खतरा। दो खतरे बने हैं, दोनों को एग्जाम में लिख के आना था, दोनों खतरे को एग्जाम में लिख के आना था। और ये सर अप्रोप्रिएशन वाली बात यहां से लिख के आनी थी, विद एग्जाम्पल लिख के आनी थी। नीचे ही आपके नोट्स में ये एग्जाम्पल, ये केस आपको समझाया था। समझ गए सर, मजा आ गया सर। सर आगे क्या है सर? डायरेक्ट क्वेश्चन था, सीधा सीधा क्वेश्चन, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट, अपने स्कैनर से, अपने नोट से और डायरेक्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर टू है ना, अगर आपने अटेम्प्ट किया होगा तो सर बिल्कुल मजेदार सात नंबर का क्वेश्चन, बहुत ही शानदार जानदार आसान सा क्वेश्चन है sir. Agreement made out of natural love and affection, with section आपको याद कराया, विद सेक्शन आपको याद कराया है, सेक्शन पच्चीस एक और टाइम बार डेट सेक्शन पच्चीस तीन, यानी कि सिंपल डायरेक्ट क्वेश्चन था, डायरेक्ट क्वेश्चन था। एक आपको पच्चीस एक के साथ पूनू बीबी वाला केस लिखना था सर, पूनू बीबी वाला केस लिख के आना था, पूनू बीबी वाला केस लिख के आना था सर। आपके नोट्स में वो पूनू बीबी वाला केस मैंने दे रखा है, अगर दिखाऊं तो दो मिनट लगेंगे पहुंचने में सर।
कंसिडरेशन वाला चैप्टर अपनी कॉमिक्स के अंदर जाएंगे सर, कंसिडरेशन वाला चैप्टर ये रहा और ये रहा सर आपका केस। पहला agreement made out of natural love and affection, क्या करना है सर? राइटिंग में होना चाहिए, ठीक है, रजिस्टर्ड अंडर लॉ होना चाहिए, नेचुरल लव एंड अफेक्शन होना चाहिए और नियर रिलेशन होना चाहिए। नेचुरल लव एंड अफेक्शन होना चाहिए और नियर रिलेशन होना चाहिए, नियर रिलेशन होना चाहिए, राइट। सर ये चारों बातें आपको लिख के आनी थी और चारों बातें लिखने के साथ साथ आपको ये वाला केस, ठीक है ना, ये वाला केस पूनू बीबी वर्सेस फयाज बुश लिख के आना था, जिससे पता लगता है ये चारों बातें इस केस में पूरी हो रही थी, या ये वाला केस लिख के आते, लेकिन मैंने आपको कहा था एग्जाम में ये वाला केस याद करेंगे तो लिख के आएंगे। चारों बातें उसमें पूरी थी सर। फिर था दूसरा time bar date. Sir time bar date ये रहा सर, आपके कॉमिक्स में टाइम बार डेट ये रहा, राइटिंग में होना चाहिए, ये मैंने हाईलाइट कर रखे हैं अलग-अलग कलर से ताकि आपको ये बात याद रहे, राइटिंग, साइंड और <clears throat> relate to the limitation. Logic मैंने देखो बम पटाखे बना रखे हैं, लॉजिक आपको समझ में आया है, और ये एग्जाम्पल भी हमने बहुत अच्छे से डिस्कस किया था, बहुत अच्छे से डिस्कस किया था एग्जाम में, एग्जाम के लिए सर। <clears throat> ठीक है सर, ये हमारा डायरेक्ट क्वेश्चन था, सीधी सीधी बात, नो बकवास, डायरेक्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 का 1 सर। अगला सर एलएलपी और एलएलसी यानी कि लिमिटेड लायबिलिटी, डिफरेंस लिखना था डायरेक्ट इसके बीच में सर, एलएलपी और एलएलसी के बीच में, यानी लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप और लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी के बीच में आपको क्या लिखना था सर, डिफरेंट लिखना था। बिल्कुल यहां से आप उसको देख सकते हैं, ये रहा सर, नोट्स में बहुत अच्छे से लिख के दिया गया है, लिख के दिया गया है, दोनों का डिफरेंस आप याद करेंगे सर। डायरेक्ट क्वेश्चन था, आसान सा क्वेश्चन था सर। <clears throat> अगली बात sir, question number 3, question number 3 में जाएंगे सर। बताओ सिंपल क्वेश्चन है कि नहीं है? और मैंने कहा भी था एग्जाम में एक्सपल्जन के बारे में क्वेश्चन आ जाता है, 6 नंबर में आया। सेक्शन 33 हमने बहुत अच्छे से याद किया था, सेक्शन 33 हमने बहुत अच्छे से याद कर लिया था, राइट। हाँ सर, एक्सपल्जन सीधा डायरेक्ट आपको बातें लिखनी थी एक्सपल्जन के बारे में सर। क्या सर एक्सपल्जन क्या होना चाहिए था सर? जैसे आपको पता ही है कुछ 4-5 बातें पूरी होनी चाहिए। एक तो एक्सपल्जन मेजॉरिटी के द्वारा होना चाहिए, एग्रीमेंट में लिखा होना चाहिए, है ना, मेजॉरिटी के द्वारा होना चाहिए, प्लस गुड फेथ में होना चाहिए। और एक वाला केस लॉ था जिसमें वाइफ वर्सेस वाइफ, बीवी वर्सेस बीवी, याद आ गया ना, तो वाइफ आपस में लड़ लेती हैं, एक वाला केस भी था, याद आ गई बात सर। सर ये देखो बड़ा मजेदार केस, बहुत ही शानदार जानदार केस सर। सर ये जो केस आया बहुत ही मजेदार लगा। इसमें क्या है सर, इसमें वो कह रहा है loss the mental balance, loss the mental balance बोले तो ये केस था सर अनसाउंड माइंड के ऊपर।
अनसाउंड माइंड, अनसाउंड माइंड के ऊपर केस सर, ठीक है, राइट, यानी चैप्टर नंबर 1 से केस आ गया, अनसाउंड माइंड से केस आ गया, कंसिडरेशन से केस आ गया। यानी मैंने आपको पहले ही बोला था पहले 4-5 चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, यानी कि आपने पूरे अच्छे तरीके से लिख के आया होगा, सेक्शन 11 लिखा होगा आपने, अनसाउंड माइंड की डेफिनेशन सेक्शन 12 में लिखी होगी, और नेसेसिटीज के लिए सेक्शन 68 का भी आपने इस्तेमाल किया होगा। तीनों सेक्शंस का बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया, बहुत अच्छे से इस्तेमाल किया गया। अनसाउंड माइंड को सप्लाई की गई नेसेसिटीज, राइट, और साथ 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 उनके घर वालों को भी, यानी जो उसके ऊपर डिपेंडेंट हैं उनको भी नेसेसिटी सप्लाई की गई है। तो क्या आंसर क्या बनेगा, राइट? तो बताओ, तीनों आंसर आपको पता है सर। पहला आंसर क्या जल्दी बताओ, इसमें क्या होगा सर? क्या केस फाइल कर सकते हैं? यस सर, नेसेसरी सप्लाई की गई है अनसाउंड व्यक्ति को भी, तो भी आप उसके ऊपर केस फाइल करके रिकवर कर सकते हैं, राइट। कितना, कितना मैक्सिमम अमाउंट, तो क्या लिख के आओगे sir? Up to the amount of, अब क्या लिख के आए होंगे सर आप? Sir up to the amount of estate, जैसे हमने लिखा था ना from the property of the minor, ऐसी from the property of the unsound person up to the amount of estate, जितनी उसकी प्रॉपर्टी है उतना ही। और जो उसकी ग्रैंड मदर का इलाज कराया है, ग्रैंड मदर का इलाज कराया है, राइट, तो हमने जाना था कि भाई अगर डिपेंडेंट है तो उनका भी पैसा आप रिकवर कर सकते हैं, तो आप मानेंगे ग्रैंड मदर क्या है, डिपेंडेंट है, तो आप लिखेंगे yes, same provision apply, same provision apply, same provision apply. Sir अपनी कॉमिक्स में कहा था ये? सर अपनी कॉमिक्स में ये बात हमने यहां कुछ लिखी हुई थी अनसाउंड माइंड के केस में सर, ये रही बात बिल्कुल आपकी आंखों के सामने, ये रहा सर, ये रहा सेक्शन 12 अनसाउंड माइंड का, राइट, ये हमने पढ़ा था। अनसाउंड माइंड में 3 लोग होते हैं, और ये रहा सर उसका एक्सेप्शन में हमने ये पढ़ा था, क्वेश्चन यहां से है क्या सर? अगर अनसाउंड माइंड की पोजीशन बिल्कुल आइडेंटिकल होती है जैसे माइनर की होती है, रेड पेन से हाईलाइट कर रखा है, और ये लिखी बात सेक्शन 68 के अकॉर्डिंगली उसकी प्रॉपर्टी अटैच की जाती है अगर उसने नेसेसरीज प्राप्त की है अनसाउंड व्यक्ति ने, तो सेक्शन 12 प्लस सेक्शन 68 का सहारा लिया गया, और ये लिखी बात सेम प्रोविजन लगते हैं, सेम प्रोविजन लगते हैं अगर आप नेसेसरीज प्रोवाइड करते हैं या तो उस अनसाउंड व्यक्ति को या फिर उसके किसी भी डिपेंडेंट, जैसे हमारे केस में ग्रैंड मदर। उम्मीद है सर बात समझ में आ चुकी होगी, मजा ही आ चुका होगा। सर बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन था, यानी दो क्वेश्चन आपके बहुत आसान, बहुत आसान, बहुत आसान पेपर है ना, थोड़ा सा दिमाग खुला रखा होगा और ध्यान से पढ़ा होगा तो पूरे तरीके से आपको बातें समझ में आ चुकी होंगी। सर दो क्वेश्चन हो गए, तीसरा, तीसरा क्वेश्चन भी हो गया सर। ये तीन क्वेश्चन बहुत ही आसान। Sir what are the right of unpaid seller, unpaid seller के राइट पूछ रहा है, To the extent of resale, goods को रीसेल करने के लिए, गुड्स को रीसेल करने के लिए सर सेक्शन 54 बहुत आसानी से मैंने तुम्हें बहुत याद दिलाई थी सर, 54 है जिसमें हमने एक टेबल याद की थी, ठीक है ना, जहां पे नोटिस देना है पेरिशेबल नेचर का, नोटिस नहीं देना है पेरिशेबल नेचर का, राइट, वो वाली बात हमने याद करी थी। सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन है बिना किसी दिक्कत के सर। अनपेड सेलर कॉमिक्स के अंदर अनपेड सेलर के अंदर गए, ये रहा सर, ये रहा सर, ये रहा 654 राइट ऑफ रीसेल। सिर्फ ये डायरेक्ट क्वेश्चन लिखना था, याद आ गई होगी बात सर। दूध दही मक्खन है ना, दूध दही मक्खन, इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है सर, नोटिस देना पड़ता है। दूसरा, नोटिस देने की जरूरत नहीं है इस केस में अगर है ना, रीजनेबल टाइम अगर है। और ये वाला तीसरा पॉइंट, साथ में सर कितना रिकवर होगा, ये देखो सर मैंने बिल्कुल बम पटाखे बना के दे रखे, बम पटाखे बना के दे रखे हैं, ठीक है। इस, इस तरीके से आप रिकवर कर सकते हैं। और मैंने कहा था एग्जाम में आएगा तो टेबल जरूर बना देंगे सर, आपका राइट्स क्या है, ठीक है। अगर आपने रीसेल नोटिस दिया है तो क्या होगा, अगर आपने रीसेल किया है विदाउट नोटिस का तो क्या होगा। तो ये तीन केस हमने बहुत अच्छे से पढ़े थे, ठीक है। क्या क्या राइट्स आपके पास अवेलेबल है। बहुत सिंपल क्वेश्चन आया, बहुत सिंपल क्वेश्चन आया और बात हमें समझ में आ गई सर। तो ये आ गया सर सेक्शन 54 बहुत बड़े तरीके से। सर क्लास में मैंने तुम्हें बताया था चैप्टर 3 में ही, मैंने तो पहले बताया सर चैप्टर नंबर 3 जो टीपा का है हमारा, उसमें जो बनता है या तो वो डिसोल्यूशन पे क्वेश्चन बनता है या फिर गाना गाते हुए समर ऑफ 69 गाने के साथ तुम्हें सेक्शन याद कराया, गाने का नाम था हमारा समर ऑफ 69, समर ऑफ 69 बनता है, समर ऑफ 69 बनता है, समर ऑफ 69 से है ना, राइट, आपका ये क्वेश्चन आया, समर ऑफ 69 से आपका ये क्वेश्चन आया। <clears throat> बात समझ में आ गई सर? सिंपल क्वेश्चन था, नॉन रजिस्ट्रेशन के क्या असर होगा, नॉन रजिस्ट्रेशन का क्या असर होगा, नॉन रजिस्ट्रेशन का क्या असर होगा, बोलो समझ गए सर? <clears throat> ठीक है, पार्टनर एक दूसरे के ऊपर केस नहीं कर सकते, सामने वाला हमारे ऊपर केस कर सकता है, हम बाहर वाले के ऊपर केस नहीं कर सकते। ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल 69 के ऊपर था sir, direct question sir, direct question. फिर आया पांचवा, पांचवें क्वेश्चन बड़े मजेदार थे, ठीक है। अब देखो यहाँ टिक भी नहीं लग रहा है, तो इसका मतलब जिस बालक ने मुझे QUESTION PAPER भेजा है उसने भी पांचवा क्वेश्चन स्किप किया होगा, लेकिन फिर भी अगर आपने क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा होगा तो क्वेश्चन ने सीधा सीधा डायरेक्ट बोल दिया, सीधा सीधा डायरेक्ट बोल दिया कि इन कैविएट एम्प्टर से आप जवाब दें, कैविएट एम्प्टर से आप जवाब दें। तो आपने ध्यान से पढ़ा होगा तो आपको बात समझ में आई होगी सर। डॉक्टर ऑफ कैविएट एम्प्टर के हिसाब से उसका जो एक्सेप्शन है, तो पहले का जो आंसर बनता है, पहले का जो आंसर बनता है कि भैया मिस्टर जे है वो रिफ्यूज नहीं कर सकते, can not refuse to replace marble, है ना, रिप्लेस मार्बल।
राइट। तो उन्हें मार्बल बदलने पड़ेंगे, उन्हें मार्बल तो बदलने पड़ेंगे, उन्हें मार्बल बदलने पड़ेंगे, मना नहीं कर सकते, ठीक है ना, क्योंकि वो रूम के लिए लगाए गए थे, रूम के लिए लगाए गए थे, फर्स्ट फ्लोर के लिए, है ना। लेकिन सबसे मजेदार बात थी इस क्वेश्चन में कि जब उन्होंने टाइल्स लगाई तो उन्होंने बताया, है ना, ये लिखी बात टाइल्स के क्वेश्चन में, हाँ ये रहा, ये रही बात, टाइल्स विद अ वर्ड, उन्होंने बताया कि tiles can bear only the reasonable weight, tiles सिर्फ रीजनेबल वेट ही बियर करेगी, टाइल्स के ऊपर ज्यादा बोझ डालोगे तो टूट सकती हैं, ये मैं पहले ही बता रहा हूं, ये सेलर ने पहले ही बोल दिया। तो क्या टाइल्स बदलने की उनके ऊपर जिम्मेदारी है? तो आंसर क्या लिखोगे? Replacement of tile, replacement of tiles can not be imposed. Tile आप नहीं बदलवा सकते क्योंकि उसके लिए पहले ही आपको बता दिया गया था, चेतावनी दे दी गई थी। यह क्वेश्चन था सर। अगला क्वेश्चन जो है सर, अगला क्वेश्चन जो है बहुत ही, है ना, ऐसा क्वेश्चन है जो बिल्कुल गलत है। तो दोस्तों जो बी क्वेश्चन है हमारा, है ना, हमारा जो बी क्वेश्चन है ओपीसी का पहला पार्ट, इस पे बहुत बवाल मचा हुआ है कि भाई ये क्वेश्चन कैसे आ गया, ऐसे कैसे हो गया, यानी कि ये पहले अमेंडमेंट हुआ करती थी आईसीआई में, आईसीआई ने बिना ये देखे कि भाई अमेंडमेंट हो गई है इसमें, इसमें आपकी बुक में भी कोई ऐसी बातें नहीं लिखी गई हैं, सीधा सीधा क्वेश्चन डाल दिया। ये क्वेश्चन बिल्कुल गलत है, क्वेश्चन तो गलत नहीं है, इस क्वेश्चन की फ्रेमिंग नहीं होनी चाहिए थी, है ना, राइट। ये रॉन्ग क्वेश्चन पुट किया गया है, पूछने का तरीका गलत है। पहले डिट्टो क्वेश्चन था 2019 या 2000, है ना, 20 का एक सीधा क्वेश्चन डाल दिया गया। जब ओपीसी को, जब आपको ओपीसी को कन्वर्ट करना होता था किसी कंपनी में तो कुछ शर्तें रखा करते थे टर्नओवर के ऊपर, है कि नहीं बात, राइट। लेकिन, लेकिन क्योंकि ये, क्योंकि ये अमेंडमेंट आई और इन शर्तों को, अमाउंट को डिलीट कर दिया गया, तब ये बात जानी गई कि OPC, OPC can convert into company any time, है ना, विदाउट एनी स्पेसिफाइड लिमिट। कोई ऐसी स्पेसिफाइड लिमिट है नहीं कि 2 करोड़, 2.5 करोड़, 3 करोड़, है ना। ओपीसी को आप कंपनी में कन्वर्ट कर सकते हैं, राइट। जिन बच्चों ने अगर पांचों क्वेश्चन अटेम्प्ट किया होगा तो सिंपल ओपीसी की डेफिनेशन लिखकर और ये भी लिख के आ गए कि ऐसा कोई प्रोविजन था ही नहीं कि भाई कन्वर्जन के लिए कुछ अमाउंट टर्नओवर की जरूरत है, तो ओपीसी को आप किसी भी टाइम क्या कर सकते हैं, कन्वर्ट कर सकते हैं, तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे। लेकिन ये क्वेश्चन पूछना गलत है, क्वेश्चन गलत नहीं है लेकिन क्वेश्चन की फ्रेमिंग गलत है। क्वेश्चन को अब इस लेवल पे पूछा जाना नहीं चाहिए, जबकि ये चीज अब अमेंड हो चुकी है और हमारे लॉ में है ही नहीं, यानी हमारे प्रोविजंस में ऐसी बातें लिखी ही नहीं है। तो ये क्वेश्चन बिल्कुल मेरी कहना है आईसीआई से, उनसे गुजारिश है कि अगर आईसीआई को ग्रेस मार्क्स या पूरे मार्क्स देने चाहिए तो इस क्वेश्चन पे बच्चे को मिलना चाहिए जिस भी बच्चे ने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया होगा, राइट। तो जिसका क्वेश्चन मेरे पास उसने अटेम्प्ट किया नहीं है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव एक ऐसा क्वेश्चन है जिसे एग्जाम में आपको चॉइस में छोड़ देना चाहिए था। उम्मीद है बहुत सारे बच्चों ने इसको, इसको ही छोड़ा होगा। Sir listed company unlisted company, direct question आ गया, डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया कंपनीज एक्ट का, राइट। इसमें कोई है ना दिमाग लगाने वाली बात थी नहीं, सिंपल क्वेश्चन है सर, सिंपल क्वेश्चन है। और सर हमारा फेवरेट नोवेशन ऑल्ट्रेशन है ना, जिसमें मैंने आपको गाना सुनाया था, आज मैंने ब्रेकअप की पार्टी रखी, ब्रेकअप पार्टी। सर ये ब्रेकअप पार्टी से क्वेश्चन उठाया गया, ब्रेकअप पार्टी से क्वेश्चन उठाया गया। इसका मतलब क्या था सर, अपनी म्यूचुअल, अपनी इच्छा से, म्यूचुअल एग्रीमेंट से, म्यूचुअल एग्रीमेंट से कॉन्ट्रैक्ट को डिस्चार्ज कर देना, कॉन्ट्रैक्ट का ब्रेकअप कर देना। तो सेक्शन 62, सेक्शन 62 नोवेशन और ऑल्ट्रेशन विद एग्जाम्पल आपको लिख के आना था। विद एग्जाम्पल लिखने के बाद आपको एक छोटी सी टेबल बनानी थी जो मैंने आपको क्लास में बनवाई भी थी। सर कैसी टेबल बनानी थी, नोवेशन, ऑल्ट्रेशन, पार्टी और टर्म्स, ठीक है ना। पार्टी चेंज होती है नहीं होती है, टर्म्स चेंज होती है कि नहीं होती है। तो ये वाली टेबल नोवेशन, ऑल्ट्रेशन, पार्टी और टर्म्स वाली टेबल आपको बना के आनी थी। विद एग्जाम्पल आपको लिख के आना था। पूरे फ्री के नंबर थे पांच। सर अगला, difference between partnership and co-ownership as per the partnership act. Difference बिल्कुल साफ साफ डायरेक्ट क्वेश्चन है, दिया गया है, जिसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं है। को ओनर और इसके बीच में डिफरेंस आईसीआई की बुक में आसानी से दिया गया है, वहां से आपने याद किया था। और सर ये आया हमारा सर कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंगली फॉरेन कंपनी का कॉन्सेप्ट, फॉरेन कंपनी का कॉन्सेप्ट है ना, राइट। डायरेक्ट क्वेश्चन था कि फॉरेन कंपनी कौन सी होती है, बिल्कुल सिंपल सी बात, जो इनकॉर्पोरेट तो होती है इंडिया से बाहर, इनकॉर्पोरेट होती है इंडिया से बाहर, लेकिन उसका प्लेस ऑफ बिजनेस होता है इंडिया में। सिंपल डायरेक्ट तीन नंबर का ये डायरेक्ट क्वेश्चन था, फॉरेन कंपनी के बारे में आपको लिखना था, फॉरेन कंपनी के बारे में आपको लिखना था, राइट। तो <clears throat> मीनिंग फॉरेन कंपनी था और इसका आंसर था यस सर वो फॉरेन कंपनी है, ये सिंपल आपको आंसर लिखना था। तो मुझे दोस्तों पूरे छह के छह क्वेश्चन आपको आसानी समझ में आएंगे कि बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन, केस स्टडी बहुत कम थी, डायरेक्ट क्वेश्चन मोस्टली सारे लगभग डायरेक्ट क्वेश्चन ज्यादा थे। तो पेपर कितना आसान था, कितनी आसानी से अपने नोट्स में सारी बातें लिखी थी, सारे के सारे केस स्टडीज भी और डायरेक्ट क्वेश्चन भी अपने नोट्स में, रंग बिरंगे नोट्स में कवर थे। तो आपका पेपर अच्छा गया होगा, आपको सॉल्यूशन समझ में आ गया होगा। तो बस करना क्या है, मैं मिलूंगा अगले लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।